और राष्ट्रपति मुर्मू की बात करें, किसी एक पर नहीं, पूरे विपक्ष में आज मुद्दा क्या चल रहा है या विपक्ष किस मुद्दे को उठा रहा है। विपक्ष अगर बात करता है ईडी की, सीबीआई की, एनसीबी की या फिर ईवीएम की बात करता है, तो विपक्ष अगर इतने समय से बात कर रहा है तो ये गलत नहीं है। ईवीएम की बात करें तो ईवीएम में धांधली को लेकर भी खबरें सामने आती है, जिस पर चुनाव आयोग का बयान सामने आता है। और सीधे तौर पर देखा जाए भाई नीरव मोदी हैं या फिर सुशील मोदी की बात कर लें या विजय माल्या की बात कर लें या गौतम अडानी की बात कर लें, इनके घरों पर कब कब गई है सीबीआई, कब कब इनसे पूछताछ की है। लेकिन अगर लालू परिवार पर छापा मारना हो तो आप चले जाते हैं, गांधी परिवार पर छापा मारना हो तो आप चले जाते हैं, अगर आपको आजम खान के यहाँ छापा मारना हो तो आप चले जाते हैं, तो आपको अगर मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार करना है तो रात में चले जाते हैं। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि 2014 के बाद जिस तरीके से कहा जा रहा है कि लोकतंत्र खतरे में है या लोकतंत्र जैसी चीजें नहीं रही हैं, तो इस पूरे मुद्दे पर यह बहुत गंभीर विषय है। इस मुद्दे पर अगर राष्ट्रपति मुर्मू बोलती हैं, अपनी बात रखती हैं, तो ये कहीं ना कहीं अच्छी।
क्या राष्ट्रपति draupadi murmu सच में विपक्ष की मदद करेंगी? क्या सच में राष्ट्रपति draupadi murmu के पास पूरा विपक्ष पहुंचेगा? क्योंकि लगातार देखा जाए तो राष्ट्रपति draupadi murmu आदिवासियों की मदद करती आई हैं, महिलाओं की मदद करती आई हैं। तो सवाल ये खड़ा हो रहा है कि rahul gandhi की सदस्यता रद्द हो जाने के बाद क्या राष्ट्रपति draupadi murmu rahul gandhi का समर्थन करेंगी? नमस्कार, आपके साथ मैं हूं ऋतिक सविता, स्वागत है आपका SPN9news में। दर्शकों, आपको बता दें कि जब से rahul gandhi की सदस्यता खत्म हुई है तब से लगातार rahul gandhi के साथ पूरा विपक्ष खड़ा हो गया है। आपको बता दें कि यहाँ पर केजरीवाल भी rahul gandhi के समर्थन में है, संजय सिंह भी rahul gandhi के समर्थन में है, राघव चड्ढा सहित तमाम विपक्ष के नेता भी यहाँ पर rahul gandhi का समर्थन कर रहे हैं। तो क्या सच में राष्ट्रपति draupadi murmu के पास कोई चिट्ठी जा सकती है? क्या विपक्ष पहुंच सकता है? इसी मुद्दे को लेकर हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं राहुल सर। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
सर, आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से राष्ट्रपति draupadi murmu महिलाओं की मदद करती हैं, आदिवासियों के लिए आवाज उठाती हैं, क्या rahul gandhi के लिए भी आवाज उठाएंगे इस बार?
जी देखिए, सबसे बड़ी बात है कि देश की महिला राष्ट्रपति draupadi murmu को कहीं ना कहीं आज जनता और विपक्ष के मुद्दों को उठाने की जरूरत है, क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सरकार की सरकारी एजेंसियां आज कठपुतली बनी हुई है। जिस तरीके से मोदी सरकार सीबीआई का इस्तेमाल कर रही है, ईडी का इस्तेमाल कर रही है, एनसीबी का इस्तेमाल कर रही है, ये केवल विपक्षी पार्टियों के लिए, सत्ता पक्ष के लिए नहीं है। और विपक्षी पार्टी के जो तमाम अगर सांसदों की बात कर ले, पार्टी के तमाम नेताओं की बात कर ले, जिन्होंने सड़क से संसद तक मुद्दों उठाने का काम किया, लेकिन ऐसे में rahul gandhi को अपनी सदस्यता गंवानी पड़ती है। तो आज इस पूरे मुद्दे पर हमारे देश की राष्ट्रपति को बोलना चाहिए, क्योंकि अगर आ, कोर्ट में बात नहीं बन पा रही है, सरकारी एजेंसियां जो है वो सरकार के अधीन काम कर रही हैं, तो देश के राष्ट्रपति की जिम्मेदारी बनती है कि देश में इस तरह की जो घटनाएं घट रही हैं उन मुद्दों पर अपनी बात रखे या विपक्षी पार्टी।
लेकिन राहुल सर, यहाँ पर अगर राष्ट्रपति draupadi murmu बोलती हैं, rahul gandhi के समर्थन में आती हैं, तो क्या सच में rahul gandhi की जो सदस्यता गई है वो वापस आ जाएगी?
जी देखिए, सबसे बड़ी बात है कि अगर rahul gandhi की संसद की सदस्यता की बात की जाए तो सोमवार को दोबारा से जो है सूरत कोर्ट में rahul gandhi की सुनवाई होनी है। और राष्ट्रपति मुर्मू की बात करें, किसी एक पर नहीं, पूरे विपक्ष में आज मुद्दा क्या चल रहा है या विपक्ष किस मुद्दे को उठा रहा है। विपक्ष अगर बात करता है ईडी की, सीबीआई की, एनसीबी के या फिर ईवीएम की बात करता है, तो विपक्ष अगर इतने समय से बात कर रहा है तो ये गलत नहीं है। ईवीएम की बात करें तो ईवीएम में धांधली को लेकर भी खबरें सामने आती है, जिस पर चुनाव आयोग का बयान सामने आता है। और सीधे तौर पर देखा जाए भाई नीरव मोदी हैं या फिर सुशील मोदी की बात कर लें या विजय माल्या की बात कर लें या गौतम अडानी की बात कर लें, इनके घरों पर कब कब गई है सीबीआई, कब कब इनसे पूछताछ की है। लेकिन अगर लालू परिवार पर छापा मारना हो तो आप चले जाते हैं, गांधी परिवार पर छापा मारना हो तो आप चले जाते हैं, अगर आपको आजम खान के यहाँ छापा मारना हो तो आप चले जाते हैं, तो आपको अगर मनीष सिसोदिया को गिरफ्तार करना है तो रात में चले जाते हैं। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि 2014 के बाद जिस तरीके से कहा जा रहा है कि लोकतंत्र खतरे में है या लोकतंत्र जैसी चीजें नहीं रही हैं, तो इस पूरे मुद्दे पर यह बहुत गंभीर विषय है। इस मुद्दे पर अगर राष्ट्रपति मुर्मू बोलती हैं, अपनी बात रखती हैं, तो ये कहीं ना कहीं अच्छी बात रहेगी।
एक बड़ा सवाल यहाँ पर खड़ा होता है, अभी आपने तमाम बार छापेमारी की बात की, यहाँ पर देश के प्रधानमंत्री ने एक बयान दिया है कि ईडी सीबीआई की कार्यवाही नहीं रोकेगी, तो क्या इससे ये बात सा-, साफ हो जाती है कि ईडी सीबीआई देश के प्रधानमंत्री के नीचे काम कर रही है, जबकि लगातार स्वतंत्र एजेंसियों पर सवाल खड़े तो होते ही रहते हैं?
देखिए, ईडी हो, सीबीआई या फिर एनसीबी, आपने आ, आ, मदारी के बंदर की तरह इन्हें बना रखा है। जिस तरीके से हम देखते हैं कि मदारी का जो खेल होता है वो अपने इशारों पर बंदर को नचाता है, आज वही हो रहा है। ईडी को जहां जा, जाना हो रात में वहां पर भेज दिया जाता है, लेकिन आज सवाल गौतम अडानी से क्यों नहीं हो रहा? इतना बड़ा स्कैम निकल कर सामने आता है। एलआईसी की बात कर लें या बात कर लें एसबीआई की बात कर लें, पीएनबी की बात कर लें, तमाम बैंकों का पैसा अडानी की कंपनियों में लगता है। तमाम सेक्टर की बात कर लें, रेलवे की अगर बात कर लें, जी
लेकिन अडानी के मुद्दे को लेकर भी राष्ट्रपति draupadi murmu अभी तक कुछ नहीं बोली। लग रहा था कि राष्ट्रपति draupadi murmu कुछ बोलेंगी, ये भी कयास लगाया जाता है कि राष्ट्रपति draupadi murmu इसलिए, इसलिए, इसलिए नहीं बोलेंगी क्योंकि वो BJP की पार्टी से बिलोंग करती हैं। क्या इसमें कुछ आपको लगता है जबकि संवैधानिक पद पर बैठा हुआ कोई भी इंसान हो उस पर इस तरीके की कयास लगाना गलत है?
नहीं, देखिए ये बात आपकी बहुत ठीक है कि संवैधानिक किसी पद पर अगर कोई बैठा हुआ है तो उस पर सवाल खड़ा करना बिल्कुल भी ठीक नहीं रहता। लेकिन जब सवाल खड़े होने लगते हैं या फिर जिस तरीके से संवैधानिक पद पर बैठे अधिकारी चुप रहते हैं तो सवाल बनता भी है। देखिए सीधे तौर पर अगर हम देखें, अगर इतना बड़ा स्कैम कहीं और हुआ होता तो अब तक तो आपने कई टीमें बिछा दी होती, कई जो है आपने सबूत निकाल लिए होते, लेकिन अभी तक हम देख रहे हैं कि गौतम अडानी से कोई पूछताछ नहीं हो रही है। लगातार संसद के अंदर मोदी सरकार के तमाम मंत्री BJP के तमाम सांसद इन्हें बचाने का काम कर रहे हैं। तो वही तो कहा जा रहा है कि क्या मोदी ही अडानी है और अडानी ही मोदी है, क्योंकि अडानी एक भले ही चेहरा देखे जा रहे हैं लेकिन उनके पीछे हाथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का है। और ये जो रिश्ते की शुरुआत हुई है ये गुजरात से हुई है, क्योंकि गुजरात के वक्त में अगर देखा जाए तो एक वक्त में उस वक्त मोदी जब सीएम थे वहाँ के, तो अडानी के जेट से आया जाया करते थे। 2014 के बाद तस्वीर बदलती है, नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री बन जाते हैं, तो अडानी जो है वो भारत सरकार के जेट से आया जाया करते हैं। और बहुत पहले से ये कहा जा रहा था कि भाई 2014 के बाद ऐसी कौन सी जादू की छड़ी चलाई गई है कि अडानी विश्व में तीसरे पायदान पर आ गए। तो इन तमाम पहलुओं की जांच होनी चाहिए, लेकिन ऐसा लग रहा है कि सरकार जिस तरीके से केवल अपने लोगों को बचाने का काम कर रही है, या यूं कहा जाए कि अमीरों को अमीर बनाया जा रहा है, गरीबों को गरीब बनाया जा रहा है, तो मोदी राज में अगर इसी तरीके के हालात रहे तो शायद आने वाले वक्त में जो नीचे तबके के लोग हैं, मिडिल क्लास के लोग हैं, उनकी हालत बहुत खराब होती नजर आएगी।
बिल्कुल, यहाँ पर राहुल सर ने एक सवाल खड़ा किया कि संवैधानिक पद पर कोई भी बैठा हो, ठीक है, उस पर सवाल नहीं खड़े कर सकते हैं, लेकिन अगर संवैधानिक पद पर बैठे यहाँ पर मंत्री हो, नेता हो, कोई भी अगर नहीं बोलते हैं तो कहीं ना कहीं ये सवाल उठता है कि आखिर क्यों नहीं बोल रहे हैं, चुप्पी क्यों नहीं तोड़ रहे हैं। हालांकि राष्ट्रपति draupadi murmu लगातार सक्रिय रहती हैं, यहाँ पर अपनी बात को रखती रहती हैं, तो क्या आपको लगता है कि अगर राष्ट्रपति draupadi murmu राहुल के समर्थन में आती हैं तो कोर्ट में जो मसला है वो सुलझ जाएगा? क्योंकि लगातार देखा जाए तो कांग्रेस पार्टी यहाँ पर दलील पेश कर रही है कि वो सुप्रीम कोर्ट का रुख कर सकते हैं अगर सूरत हाई कोर्ट से उनको राहत नहीं मिलती है।
देखिए, किसी एक का सपोर्ट करना आ, मैं नहीं मानता कि फिलहाल ठीक रहेगा या फिर रहेगा कि भाई बगावत वाली बात हो जाएगी। देखिए, आप जनता को तो समर्थन कर सकते हैं, आप विपक्षी पार्टी के जो नेता बात उठा रहे हैं उस पर तो कहीं ना कहीं अपनी बात रख सकते हैं। और मुझे ऐसा लग रहा है कि विपक्ष अगर बात कर रहा है ईडी, सीबीआई के या तमाम सरकारी एजेंसियों की, तो वो गलत नहीं है। अगर गलत होता, अगर गलत नहीं होता तो स्मृति ईरानी की बेटी जॉयस ईरानी, जिनका गोवा में इनलीगल तरीके से रेस्टोरेंट चल रहा था, खुद स्मृति ईरानी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं जिनमें कहती हैं कि मेरी 18 साल की नाबालिग बेटी उसको कांग्रेस पार्टी ने इस तरीके से घेरने का काम किया। भाई 18 साल की बेटी बोल रही है, नाबालिग भी है, तो बार चलाने का रेस्टोरेंट, बार चलाने का लाइसेंस फिर कैसे मिल गया? या वहाँ पर बीफ, पोर्क, तमाम चीज़ें हमने देखी हैं, हमने पढ़ी हैं, तो वो कैसे चलाई जा रही है? तो इसके लिए लाइसेंस चाहिए होता है सरकार की तरफ से। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि वहाँ पर नहीं जाया जाता है। और आज पूरे देश में बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिस पर सरकार को बोलना चाहिए, लेकिन केवल और केवल rahul gandhi के पीछे ये लोग पड़े हुए हैं, क्योंकि rahul gandhi ने अकेले ही मोर्चा संभालते हुए आज मोदी की टीम को पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया है, धूल चटा दिया है। और 2024 से पहले rahul gandhi एक बड़ा चेहरा निकल रहे हैं।
बिल्कुल, यहाँ पर देखा जाए तो rahul gandhi पर लगातार शिकंजा कसा जा रहा है, rahul gandhi को घेरा जा रहा है। हालांकि सोमवार को क्या कुछ होगा सूरत हाई कोर्ट में, इसका सब सभी का ध्यान है, लेकिन इसके पहले पहले क्या राष्ट्रपति draupadi murmu कुछ बड़ा फैसला ले सकती हैं? क्या राष्ट्रपति draupadi murmu के पास पूरा विपक्ष पहुंच सकता है? ये भी बड़ा सवाल है। और अगर राहुल, यहाँ पर देखा जाए rahul gandhi के समर्थन में, समर्थन में राष्ट्रपति draupadi murmu उतरती हैं तो कहीं ना कहीं rahul gandhi को राहत भी मिलेगी और जो सपना rahul gandhi प्रधानमंत्री बनने का देख रहे हैं वो भी पूरा हो सकता है। आज के लिए सिर्फ इतना ही, देखते रहिए SPN9news।